हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं सिंधु घाटी सभ्यता से। इससे पहले हमने पाषाण काल कर लिया था। देखिए, एक आपका एक क्विक रिवीजन हो जाएगा। ये वन लाइनर जो सीरीज अपनी चल रही है उससे आपका एक क्विक रिवीजन हो जाएगा। जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट फैक्ट है मैं वो आपको करवा रही हूँ, इससे रिलेटेड हर रोज़ एक वीडियो आएगा। चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। मानव सभ्यता विलक्षण है क्योंकि वह मुख्यतः आश्रित है संस्कृति पर। हड़प्पा संबंध है किससे? सिंधु घाटी सभ्यता से। सिंधु घाटी सभ्यता संबंधित है आदि ऐतिहासिक युग से। आदि ऐतिहासिक युग से हमारा क्या अभिप्राय है? देखिए, इतिहास को हम तीन भागों में बांटते हैं, प्रागैतिहासिक, आदि ऐतिहासिक और ऐतिहासिक। प्रागैतिहासिक में वो प्रागैतिहासिक में वो काल आता है जिसमें लिखित प्रमाण नहीं मिलते, जैसे कि पाषाण काल। आदि ऐतिहासिक में वो काल आता है जिसमें लिखित प्रमाण मिलते हैं लेकिन उसको पढ़ा नहीं जा सका, जैसे सिंधु घाटी सभ्यता। सिंधु घाटी सभ्यता में लिपि है लेकिन उसको आज तक कोई पढ़ नहीं पाया है। ऐतिहासिक में वो स्रोत आते हैं जहाँ पर लिखित प्रमाण भी मिलते हैं और पढ़ा भी जा चुका है। तो इस प्रकार इतिहास को तीन भागों में बांटा जाता है। तो सिंधु घाटी सभ्यता किस प्रकार की सभ्यता है? आदि ऐतिहासिक युग। सिंधु घाटी सभ्यता गैर आर्य थी क्योंकि वह नगरीय सभ्यता थी और आर्यों की सभ्यता क्या थी? ग्रामीण सभ्यता थी। सिंधु घाटी सभ्यता को आर्य से पूर्व रखी जाने का महत्वपूर्ण क्या है? महत्वपूर्ण कारक जो था मृदभांड था। सिंधु घाटी सभ्यता वैदिक सभ्यता से भिन्न थी क्योंकि इसके पास विकसित शहरी जीवन की सुविधाएँ थी, इसके पास चित्रलेखी लिपि थी, इसके पास लोहे और रक्षा शस्त्रों के ज्ञान का अभाव था, जबकि वैदिक सभ्यता में ऐसा कुछ नहीं था। वो एक ग्रामीण सभ्यता थी और वो लोहे से परिचित थे। हड़प्पा संस्कृति की जानकारी का प्रमुख स्रोत पुरातात्विक खुदाई। अब सुमेलित करना है, कुछ विद्वान हैं जिन्होंने हड़प्पा सभ्यता के उत्पत्ति के लिए विभिन्न विभिन्न मत दिए हैं। तो उनमें एच जे मैके का क्या मत है कि सुमेर के लोग यहाँ आए और उन्होंने हड़प्पा सभ्यता को विकसित किया। मार्टिमर व्हीलर का क्या कथन है? पश्चिम एशिया से सभ्यता के विचारों का प्रवसन यहाँ पर हुआ। अमलानंद घोष, हड़प्पा सभ्यता को उद्भव पूर्व हड़प्पा सभ्यता की परिपक्वता के परिणाम स्वरूप हुआ था। भारत में चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिलते हैं? हड़प्पा संस्कृति में। हड़प्पा में मिट्टी के बर्तनों पर सामान्यतः उपयोग हुआ था किस रंग किस रंग का? लाल रंग का। मूर्ति पूजा का आरंभ माना जाता है पूर्व आर्य सभ्यता से। हाथी, गाय, गेंडा, बाघ पशुओं में से वह है जिसका संस्कृति हड़प्पा संस्कृति में पाई गई टेराकोटा कलाकृति में निरूपण नहीं हुआ है, यानी कि कौन से पशु का अंकन नहीं था? गाय का अंकन यहाँ पर नहीं था। अब प्राचीन स्थल हैं और पुरातात्विक खोज हैं। तो लोथल लोथल से क्या मिला है? गोदीवाड़ा। कालीबंगा से क्या मिला है? जुता हुआ खेत। धोलावीरा से हड़प्पन लिपि के बड़े आकार में दस चिन्हों वाला एक शिलालेख मिला है। बनवाली से पक्की मिट्टी की बनी हुई हल की आकृति मिली है। तो ये जो भी फैक्ट है वो इम्पोर्टेंट है और एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हड़प्पा सभ्यता कौन सी नदी पर स्थित है? रावी, हस्तिनापुर, गंगा, नागार्जुन कोंडा, कृष्णा, पैठन, गोदावरी। हड़प्पा, रावी, कालीबंगन, घग्गर नदी के किनारे लोथल, भोगवा नदी और रोपड़, सतलज। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, यहाँ से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। सही कथन, नगरों में नालियों की सुदृढ़ व्यवस्था थी, व्यापार और वाणिज्य उन्नत दशा में था, मातृदेवी की उपासना की जाती थी। ये हड़प्पा सभ्यता के बारे में बताया गया। सिंधु घाटी सभ्यता जानी जाती है अपने नगर नियोजन के लिए, मोहनजोदड़ो और हड़प्पा के लिए, अपने कृषि संबंधी कार्यों के लिए और अपने उद्योगों के लिए। सुमेलित करना है यहाँ पर आलमगीरपुर कहाँ है? उत्तर प्रदेश में। लोथल कहाँ है? गुजरात में। कालीबंगा राजस्थान में। रोपड़ कहाँ है? पंजाब में। आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश, बनावली हरियाणा में, दैमाबाद महाराष्ट्र में, राखीगढ़ी हरियाणा में। हड़प्पीय स्थल और कुछ उसकी स्थिति जम्मू कश्मीर में है मांडा, ये हड़प्पा सभ्यता का सबसे उत्तरी स्थल है। दैमाबाद महाराष्ट्र में है, ये हड़प्पा सभ्यता का सबसे दक्षिणी स्थल है। कालीबंगा राजस्थान में है, जहाँ से जुते हुए खेत के प्रमाण मिले हैं। राखीगढ़ी हरियाणा में है, जो भारत का सबसे बड़ा स्थल है हड़प्पा सभ्यता का। हड़प्पा सभ्यता के संस्कृति में अवस्थित स्थल है। हड़प्पा संस्कृति के सिंध में, सिंध यानी कि पाकिस्तान में स्थित बताने हैं कौन कौन से स्थल हैं। तो मोहनजोदड़ो पाकिस्तान में है, चहुदड़ो, जुदीरदड़ो, आमरी, कोटदीजी, अली मुराद, ये सब कहाँ है? पाकिस्तान में। चहुदड़ो का उत्खनन किसने किया था? जे एच मैके ने। कालीबंगा, हड़प्पा, लोथल, आलमगीरपुर में से सिंधु घाटी सभ्यता का वह स्थान जो अब पाकिस्तान में है। हड़प्पा जो है पाकिस्तान में है, बाकी कालीबंगा राजस्थान में है, लोथल गुजरात में है, आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश में है। रंगपुर और हड़प्पा की समकालीन सभ्यता थी वह है सौराष्ट्र गुजरात में। तो रंगपुर कहाँ है? गुजरात में। और रंगपुर से धान की भूसी के साक्ष्य मिले हैं। दधेरी एक परवर्ती हड़प्पी हड़प्पीय पुरास्थल है। दधेरी कहाँ पर है? पंजाब में है। हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, लोथल में से सिंधु घाटी का वह स्थल जहाँ भारत, जो भारत में स्थित है। तो लोथल है भारत में स्थित, हड़प्पा पाकिस्तान में है, मोहनजोदड़ो भी कहाँ है? पाकिस्तान में। वह हड़प्पीय नगर जिसका प्रतिनिधित्व लोथल का पुरातात्विक स्थल करता है, स्थल है, स्थित है भोगवा नदी पर। तो लोथल कहाँ है? भोगवा नदी पर। सिंधु घाटी सभ्यता का पतन नगर लोथल, सिकंदरिया, लोथल, महास्थानगढ़, नागपट्टनम में वह जो हड़प्पा का बंदरगाह है, कौन सा है? लोथल।
कालीबंगन, रोपड़, पाटलिपुत्र, लोथल में वह स्थल जो सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित नहीं है, पाटलिपुत्र। भारत का सबसे बड़ा हड़प्पन स्थल राखीगढ़ी। हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा पूरा स्थल मोहनजोदड़ो। देखिए, भारत में सबसे बड़ा स्थल राखीगढ़ी है और पूरे हड़प्पा सभ्यता में देखा जाए तो मोहनजोदड़ो। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग विश्वास करते थे मातृ शक्ति में। सिंधु घाटी के लोग पूजा करते थे मातृ देवी की, पशुपति की, लिंग और योनि की, पशुओं की, नागों की, वृक्षों की। सिंधु घाटी सभ्यता की खोज निकालने में जिन दो भारतीयों का नाम जुड़ा हुआ है वह कौन कौन से हैं? राखलदास बनर्जी और दयाराम साहनी। तो दयाराम साहनी ने हड़प्पा की खोज की थी, राखलदास बनर्जी ने मोहनजोदड़ो की खोज की थी। सुमेलित करना है, हड़प्पा की खोज किसने की थी? दयाराम साहनी ने। लोथल की एस आर राव ने। सुरकोटडा की खोज किसने की थी? जेपी जोशी और धोलावीरा की भी जेपी जोशी ने खोज की थी। हड़प्पा का उत्खनन करने वाला प्रथम पुरातत्वविद जो इसके महत्व को नहीं समझ पाया, तो सबसे पहले ए कनिंघम ने इसका जो है ध्यान दिलवाया था, लेकिन इसके महत्व को नहीं समझ पाया था। R D Banerjee, K N Dikshit, M S Vats, V A Smith में से कौन जो हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के उत्खनन से संबंधित नहीं है? तो वी ए स्मिथ नहीं है। विकसित सभ्यता के विकसित सिंधु घाटी सभ्यता की विकसित अवस्था में हड़प्पा, कालीबंगन, लोथल और मोहनजोदड़ो में से वह स्थान जहां घरों में कुएं के अवशेष मिले हैं, मोहनजोदड़ो से। सही काल क्रमानुसार लगाना है। नगर संस्कृति, लोहे का हल, आहत मुद्रा आई, फिर सोने के सिक्के आए। नगर संस्कृति किससे रिलेटेड है? हड़प्पा सभ्यता से। लोहे का हल उत्तर वैदिक सभ्यता, आहत मुद्रा इसके बाद आई और सोने के सिक्के इसके बाद आए थे। सर्वप्रथम मानव ने जिस धातु का उपयोग किया था वह थी तांबा। हाथी दांत का पैमाना कहाँ से मिला है? लोथल से। हड़प्पाकालीन स्थलों में अभी तक जिस धातु की प्राप्ति नहीं हुई है वह है लोहा। आलमगीरपुर, लोथल, मोहनजोदड़ो, बनवाली में से वह स्थान जो घग्गर और उसकी सहायक नदियों की घाटी में स्थित है, बनवाली। सही कथन मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, रोपड़, कालीबंगा सिंधु घाटी सभ्यता के प्रमुख स्थल हैं। हड़प्पा के लोगों ने सड़कों और नालियों के जाल का जाल के साथ नियोजित शहरों का विकास किया। मोहनजोदड़ो तथा हड़प्पा अब विलुप्त हो गए हैं, वह खुदाई के दौरान प्रकट हुए थे। ये दोनों ही सही हैं। हड़प्पा संस्कृति के संदर्भ में शैलकृत स्थापत्य के प्रमाण मिले हैं धोलावीरा से। धोलावीरा जिस राज्य में स्थित है, गुजरात। गुजरात में है धोलावीरा। वह हड़प्पा स्थल, वह हड़प्पीय स्थल नगर जो तीन भागों में विभक्त है, धोलावीरा। एक उन्नत जल प्रबंधन व्यवस्था का साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ है? धोलावीरा से। कुंतासी, धोलावीरा, लोथल।
कालीबंगा से वह स्थल जहाँ से द्विसंस्क्रिय युगल समाधान के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? लोथल और कालीबंगा से। हड़प्पन स्थल सनौली के अभी हाल ही में उत्खननों से प्राप्त हुए हैं मानव समाधान। वस्त्रों के लिए कपास की खेती का आरंभ सबसे पहले किया गया भारत में। सिंधु घाटी सभ्यता के संदर्भ में सही कथन बताना है यहाँ पर। यह प्रमुखतः लौकिक सभ्यता थी तथा उसमें धार्मिक तत्व यद्यपि उपस्थित थे, वर्चस्वशाली नहीं था। उस काल में भारत के पास कपास के वस्त्र बनाए जाते थे। भारत में कपास के वस्त्र बनाए जाते थे। सिंधु घाटी सभ्यता के संदर्भ में सही कथन, वे देवी देवियों और देवताओं दोनों की पूजा करते थे। सिंधु घाटी सभ्यता के संदर्भ में विख्यात वृषभ मुद्रा प्राप्त हुई है मोहनजोदड़ो से। पूछा गया है वह पशु जिसका अंकन हड़प्पा संस्कृति की मोहरों में नहीं मिलता, तो गाय, ऊंट और घोड़े का अंकन नहीं मिलता। जिस पशु के अवशेष सिंधु घाटी सभ्यता में प्राप्त नहीं हुए हैं, शेर। मरण पट्टिका पर उत्कीर्ण सींग युक्त देवता की कृति कहाँ प्राप्त हुई है? कालीबंगा। वह सभ्यता जो नील नदी के तट पर पनपी, मिस्र की सभ्यता। माया, एजटेक, मोइस्का, इंका आदि सभ्यताओं को दक्षिण उत्तर से दक्षिण क्रम एजटेक, माया, मोइका, इंका। लेखन कला की उचित प्रणाली विकसित करने वाला सर्वप्रथम प्राचीन सभ्यता थी सुमेरिया। तो ये थे सिंधु घाटी सभ्यता से रिलेटेड प्रमुख प्रमुख फैक्ट जहां से एग्जाम में क्वेश्चन बन जाते हैं। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.